नमस्कार दर्सकों मैं सुची आपको वेल्कम करती हूँ हमारा और आपका प्यारा सा चैनल ब्लूम्टु एक्स्प्लोर में आज हम हाइदराबाद का एक एची जगा एक्स्प्लोर करेंगे जो बैस्नफ संथ और सामाजिक सुधारक स्वी रामाजर्चारिय को समर्पित हैं वेल्कम तु दा हाइदराबाद होम तु दा मैगनिफिसेंट स्टाची ऑप इक्वालिटी वान अप दे वर्ल्ड स्टाची आज हम यहां कभर करेंगे हाउ तो रिस देयर, पार्किंग फैसिलिटी, एंट्री फीज, एंट्री टाइम, पूर्ड फैसिलिटी एंड वेनी मो जिन्होंने भी हमारे चैनल को सब्स्क्राइब नहीं किये हैं, प्लीज हमारे चैनल को सब्स्क्राइब कीजिए, लाइप एंड सेयर भी कीजिए आपका प्यारा प्यारा कॉमेट भी दीजिए, जो हमें नया नया जगह एक्स्टोर करने के लिए प्रेडित करता है चलिए लेट ना करके लोकेशन की और बढ़ते हैं स्टाची ओप इक्वालिटी हाइद्रावर्स से एराउंड 40 किलमीटर दूर है यह जगा स्रीरामनागर भीलेज में स्तित है आप यहां जब एंटर करेंगे आपको बहुत बड़ा एरिया दिखाई देगा जो एराउंड 45 एकर का एरिया है हलो एबरिवान सभी को स्टाची ओप इक्वालिटी में स्वागत है चलिए अंदर चलते हैं यह जो देख रहे हैं वह एंटरंस प्लेस हैं यहां पर लॉगेज और कैमेरा सब रेक रखके जाना होगा जो सूर्स टांड भी है अंदर भीतर आपको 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 थोड़ा से दिख रहा होगा आपको दिखाने के लिए बहुत तो साइद अंदर अलाव नहीं करेंगे रात में वह भी बहुत अच्छा लगेगा हो सके तो आप जरूर एप प्लेस बीजिट कीजिएगा क्योंकि हाइदरबाद में अभी यह मॉस्ट फैपरेट प्लेस अब क्या क्या क्योंकि यह अब भूरा है वो म्यूजिक आपको सुनाई दे रहा होगा रात में वह अच्छा लगेगा हो सके तो वीडियो तो एलाव नहीं करते अंदर वीडियो एलाव नहीं है जहां भी जो भी करना है यहां पर ही करना है और आड़न क्रेट टिकेट का प्राइस टूहंड़ है अम ए प्रतिमा 216 फीड उंची है जो इस दुनिया की सबसे उंची अध्यत्मिक गुरु को समर्पित प्रतिमाओं में से एक बनाती है इसे पंच धातु से बनाया गया है पंच धातु सोना चान्दी कांबा पीतल और जस्ता का मिश्रण है जिसे हिंदू परंपरा में पपित् यहां प्रतिमा स्री रामनुचारिय को समर्थ करती है जो वेडान्द के महत्यपुन समर्थक है उन्होंने समानता और भक्ति आंदलन को पुनर जीपित करने में महत्यपुन भुमी का निभाय है रामानुचारिय की सिख्याय मानवता की एक्ता और इस्वर के प्रतिभक्ति पर जोड़ देती है इस प्रतिमा को प्रसिद्य मुर्थिका डॉक्टर रामसुतर ने डिजाइन किये जिन्होंने गुजराद के स्टैची ओप यूनिट को भी डिजाइन किये है इस प्रतिमा क वो पूरा करने के लिए कई साल लगे। The statue is situated on a 54-foot high-base building, Nonaaj Bhatrabedi, which houses a digital library and a research center. Surrounding the statue are 108 डिप्यादेशम, which are replicas of traditional विष्वी temples. Visitors can participate in various SEBAs at the 108 डिप्यादेश सेंटर्स, including Sutravat Seba, Abhishek Seba, Seba Kalam, Kalyanam and Homo. Details and registration are available online. यहां पर बहुत बड़ा पार्किंग एरिया है, पार्किंग का कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगा, पार्किंग के लिए भी आपको कुछ भी बेकना नहीं होगा. Statue of Equality was inaugurated by Prime Minister Narendra Modi on February 5, 2022. Entry Time है, Monday to Friday 5.30 a.m. to 8.00 p.m. Saturday Sunday 5.30 a.m. to 8.30 p.m. Monday to Friday Dynamic Fountain Show at 5.30 p.m. and Ledger Show at 7.00 p.m. and 8.00 p.m. Saturday Sunday Dynamic Fountain Show at 5.30 p.m. and Ledger Show at 7, 8 and 8.45 p.m. Entry Price है, Adult 200 per person, Children 5 to 12 years, 125 per child. यहां पर आपका dress code है traditional dress. इसके अंदर आप भेडियों और photography allow नहीं करते हैं. यदि आपको photo उठाना है, अंदर आपको पेशा देकर आप अपना photo किचवा सकते हैं. इसके अंदर 108 विश्न टेफिल है, जो अलग-अलग 108 विश्न जी का रूप का दर्शन करवाती हैं. The Statue of Equality was constructed at a cost of 216 करोर. The total cost of the project is approximately 1000 करोर. यहां पर आपका washroom का भी सुबिदह मिल जाएगा, और बुजुर्गों के लिए भी wheelchair का भी सुबिला उपलब्ध है. Total Height of Statue of Equality 216 feet. Total Height of Statue of Ramanucharya 108 feet. Total Height of Bhatrabedi 54 feet. Total Height of Padma Petum 27 feet. Total Height of Tridandam 135 feet. Number of Lotus Petal 54. Number of Elephant Under Lotus 36. Number of Sankha and Chakras 36. अंदर में एक ध्यान हम सामिल है जहां आगन तुक ध्यान कर सकते हैं और रामानुचारिय की सिख्याक से जूड सकते हैं. The statue is equipped with a lighting system creating a stunning visual during night time. यहां पर आगन तुक के लिए बाग, एक फूड कोट, समारकी दुकान और तिर्थक यात्री के लिए आबास सुविधाय, सहित सभी आबस्यक सुविधाय उपलब्द हैं. यहां पर अंदर जगा जगा प्रशाद का भी उपलब्द कर बाते हैं. यहां पर आप इबनिंग के टाइम पर आएंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा. आप बाहर भी आपको स्नैक्स और जूस आप मिल जाएगा, बच्चों के लिए भी बाहर कार स्लाइडिंग ऐसा छोटो छोटा गेम आप देख सकते हैं. यहां पर आप डाइट सो मूच मत कीजिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है. डूसलैन नख सेख वोचा लेगे मिल लेके सान अच्छा लेह भी अच्छा लेहा centrी अच्छा कंने में।ा है बाहर काल ढएगी, जापक। महाँवा है मुआ है अच्छा लेगे प्रिणीम, शून लेगे ह। अच्छा लेगे यह कि इधास लेगे ह। झाल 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 तब तक के लिए गुडबाई एंजय जगनात झाल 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 झाल